तो आगे कोई बात नहीं होगी और दमादा लश्कर अंदर होगा उदाना खाथा आपकी बाते मान भी ली जाती है तो आप से बड़े लश्कर आकर आपको मारके ये कैसी रवायद पढ़िए शुरू हो जाएगा मुझे कोई फरक भी पढ़ना लगा जाती दोर पे मैं आपके लिए कर रहा हूँ आपके मेरे लिए पेकल लगा असलाम लेकुम एंड गूरी इवनिंग नाजम शेहर इक्तिदार में धर्मो को सत्रा रोज बीद गए आज तहरीक इनसाफ और हकूमत के दर्मयान मुझाकरात का साथवा दोर भी नाकाम हो गया जो इस बात का वाज़ सबूत है कि मामलात वही पर खड़े हैं जहां से उनका आगाज हुआ था और अब खासाब ने अपने टाइगर्स को आगे बढ़ने का भी कह दिया है और लगता यू है कि तहरीक इनसाफ और अवामी तहरीक अब हकूमत के साथ साथ तमाम लोग एक बंग गली में पहुँच चुके हैं एक तरफ खासाब ने इहतिजाज और धर्णों का दारेकार मुलक भर में फैलाने का एलान कर दिया तो दूसरी तरफ डॉक्टर ताहरु कादरी भी आखरी कार्स खेलने के मूर में नज़र आ रही है और उन्होंने ये भी कह दिया कि अपने टेंस उतार दिये जाएं खिताब के बाद अब इस सारे सिनेरियों में आगे क्या होने जा रहा है कादरी साथ के मुताबक ये पार्लिमेंट कंप्ली अनकॉंसिटूशनल है इसी पौलिमेंट है। में मिल रही है उसमें खासाब में अपने टाइगर्स को आगे बढ़ने का कह दिया है और कादरी सहाब भी अपने फाइनल स्टेट प्लान को फाइनलाइस करते में नजर आ रहे हैं अब ऐसी सुरते हाल में आगे क्या होने जा रहा है क्या होगा आज की रात अगर प्रोटेस्टर्स आगे बढ़ते हैं तो आगे की जाने पार्लिमें नजर आ रहा है सवाल ये भी एहम है क्या वाकिए अब मसला थर्ड इंपायर ही आकर हल कराएगा ये बाग भी एहमित के हामित समझी जा रही है क्या हमारे सियास्टदानों ने अपने हिस्टरी से अपने माज़ी से कोई सबख हासल नहीं किया क्या अगर हिस्टरी में देखा जाए तो टोटल कांसलिटेशन से मामलाब को हल नहीं किया जा सकता था हमारे साज़ाइद हामित साब लाइन पर आ चुके है कादरी साहब ने टेंट उतारने को कह दिया है आपको क्या लग रहा है जो ये मुजाकरात किये जा रहे है क्या इन मुजाकरात से कोई उमीद की किरे निकल आपाईगी क्या उटाना जाए क्योंकि जब आप इस तरह का कास्टर लेते हैं कि पैंटो पार्ड और मिल्पाईगर आगे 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 और आप मूज करने में तो हकूमत की पैनिक में आती है हकूमत किसी शुरुप में प्राइश नहीं ले सकती क्योंकि एक शुरुप में प्राइब के चौदा कास्टर लें नहीं पूले रही हैं और नजीब अज़िए जबबारा कास्टर लोगाई या आकर तो पुर ये सारा मलबा भी शौदरी मिशार और मवाद शरीफ पर गिरेगा तो उनकी का हलक में साग रुकी हूए है कि कई दखादम ना हो जाए इन्होंने पुलिष वालों को भी पार वाँग ले लिए यालिए उनको नातिया भी गई ये ले बहुत अपने कास्टर लोगाई तो अब तारुकादरी और इंगां का मतलए यह है कि इनके भी वर्टर वर्ट पेस्ट्रेट हो गए अग इनके पास यादा वक्त नहीं है पत्रा फिम खुले है असमान के नीचे सेखर अमीज के पूरी पाकिस्तान चाहिए यह लोग पहुंचे ही लाकर और लिडर्शिप में प्रेशर है कि इस मानने को जल्बी फतन करें तो यह लोग पर फ्रेशर बिल्ड हो चुका है अगर खाय उखा को इसे ब्राइब भी रुक्त वखते भी और यह आखरी टाफ्स है कि आर्मी में जब आर्मी को बीच में डाला गया करेंगे कि तार लुकादी या इजान के पहुज का कोई राथा नहीं हुआ और फार्ज में उसे बाज़त कोई है कि हम इस मामले में पहलें देखे आप खुभी पहले और फार्ज पुर आखर में एक पहस्ला परेगी कि आर्टिकल 245 से तहट हमारे जो अख्तियराद है अब उसके पहल करते हैं उसमें यह नागे बात करेंगे कि हुकूमत इनके अख्तियराद यह है लेकिन जायदामित साब हमें इस 245 के मतालग तो कल नैशनल असम्बली के फ्लोर पर वजीरादम भी कहते हुए नजर आए कि फॉज से अगर ना भी कहा जाता तब भी वो आर्टिकल 245 के तहट उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वो रेड जॉन के एरिया की सेक्यूरिटी की हिफाज़त करें तो इस हमाले से क्या फॉज बाउंड है उस इलाके की सेक्यूरिटी के लिए तो फॉज की तो दाखलत कहले या फॉज का जो रोल है वो तो हमें नजर आएगा यहांपर देखे एक दो बाते यहां बड़ी वाज़े क्लियर क्लियर करने की है कि जो आप तुज पुज की बात करते हैं लगाई तो हो लेकिन फॉज के पास कंट्रोल नहीं है आप एक सारी पिली सारे मामलाज ये खुद अभी तक विजारते दाखला कंट्रोल कर रही है और फॉज इस पर ख़पा भी है कि एक सारी प्रोल नहीं तो आप प्रहाई भी जिन्मेदारी फॉज की बंती है लेकि आप एक पॉज़ा को मैं देनी है चंट्रोल को मैं देनी है स्क्योर्टी हमारे पर खॉय नहीं हमको आपने कर दिया है विल्डिंग केंदो पाली तो बास यह है कि जो भी एक तरीखे से फिरस वरस को इन्हों ने पेले टिकोपी इंसंतों को आइला को बीच में गाला हो चाहिए कि बाद में को आज में गालाओं को पाही नहीं जा अब लुग आज है और शोरी फिर्टीफीरी फिरस्पी परेशान है उसी काई को फोल गर्म प्राउड को जगरा होता, यह उखूमक हो ते जी ही तुम फ्रटिवाइटए के लगाए था ! फ्राउड आई लगा इसलगा नहीं इसलगा कि सारी माफ़त तो यह लोग मरगे ठीक हमिर शाह मेहमुद कोईशी साथ भी कहते में नजर आ रहे हैं जायद हमेद साथ के पार्लिमेंट पे हमला करना पी टी आई का एजेंडा नहीं है जबके खाह साथ में थोई दिर पहले कहा है कि 17 दिन पूरे हो गए अब वक्त आगे आगे बढ़ने का तो फिर खाह साथ क जाने का इसा रहा करें है जबके शाह मेहमुद के मुताबक प्रलिमेंट पे हमला करना वो पी टी आई का एजेंडा नहीं है तो प्राइमिनिस्टर के बार भरना दोना पाते है। तो प्राइमिनिस्टर के बार भरना पाते है। तो प्राइमिनिस्टर के बार भरना पाते है। तो प्राइमिनिस्टर के बार भरना पाते है। और गाती है कि हव्कुमत खौप जबा भी तो है। अगर ये क्लाइश होता है तो इसका नफसान पहकुमत कोई होगा। तारी खाजियों अम्राम जेगा प्राइमिनिस्टर के बार भरना पाते है। तो प्राइमिनिस्टर को रोकने में कुस्मक्सान हो गया तो आप लारे हमको नहीं करते है। और नाश्री इस रख प्राइमिनिस्टर के लिए तीने पार्पिस के लिए एक बेंजरे सुपेशन है। ये तारे बंदियों में ख़ड़े है। तो इनको कुल ना कुल ब्रेट कोई है अपने वेजलाग से निकल ली। जो साथवा दौर था मुझारात का पी टी आई और हकूमत के दरमयान वो अब खताम हुआ शाह मेहमुद कुरेशी साब कह रहे हैं कि फाइनल गांड कल होगा मुझारात का। तो अब इस मौके पर इन आखरी घड़ियों में क्या आप्शन्स हैं पी टी आई के पास हकूमत को पेश करने के लिए और हकूमत के पास पी टी आई को पेश करने के लिए। अब भी टी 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 आई के लिए यह प्रकूमत को करने के लिए पास करने के लिए। यो इसना जाता है कि इमरान और काइण तरकाइण के लिए मीद्धास के लिए रुकना तक्रीबल नामचिन हो गया है अगर इसी दगा बैखने रहे और करो इनको बात की तो इनी के बाणे है एक लोग दॉस्ट्रर गाना दिखाना है कि हमने कुई प्रग्रेस की है हमने को आगे बर्दर पिश्कादमी चाहता है यह सब्सके इंको ब्रामा दिखाना पड़ाएगा अगर नहीं करेंगे तो फिर इसे लोग प्रस्वेट होके इनी के खिलाप बात करेंगे और लोगी ज़स्टान आपकुरेशी में आके पाक्तान आवामी कहजी के जलते में तक साथिस्मेंट के बहुत जादा मज़ीज है तो उनका इम्राम जे तरीब होना भी जो पाक्तान आपकुरेशी को इंकलाभी आदमी है तो इनकलाभी प्रस्वेट देखते हैं जो कुतन का आदमी उनकी मुझमन को रोक रहा है तो उसमें घुस्वा पड़ता है तो तो आपक कादरी साथ मिल रहे हैं उससे तो लग रहा है कि दोनों पार्टी जो है बड़ा एक ही प्लैट्फॉम पर नजर आ रही हैं अगर इम्राम बेशक इम्राम की टीम बेशक हकुमत करेंगे लेकर अगर कादरी के लोग आगे बड़ते हैं और उनका पुलिट से पकादम होता है तो पर पाकिस्तान पहीं के इंसाथ के लोग भी इनके साथ शामिल हो जाएंगे और आगे बढ़ेंगे बाहन के इनको नहीं रोख सके गाए जो तीस दिन की अभी दख टेम्री लीफ की जाते हैं एक माँ के लिए किसी और को यह ओदे दे दिये जाएं तो अपको लगता है कि यह आखरी घड़ियों में कुछ इस किसम के मुतालबे को मान लिया जाएगा तो पर इस मसले को हल करने की डेस्परेशन कीमा के उपर है इसको पूरे स्चांप से पीचे हट कर एक मही लिए की रुखसतवाई आप्शन पर साइब राजी हो जाए कि इमरान इनको यह करने की कोशिच कर रहा है एक मही रसे आप्शन पर इस तो राजियों कर दे दे एक कमिशन बना करें तो शाज भी घड़्मा के तो वर्कर इनकी इसी की प्यासिट कर देंगे ना इमरान को व लिए राजम को बहुत दे देते हैं उसको कहने ते हैं कि वह सामिल नहीं था रिजिंग में और इनको पता है कि किस तरह बनते हैं और किस तरह में सिगेट करते हैं तो फिर यह उनवासरी वाकित आजाए आपनी जिगा से और इसके खिलाप यह कुछ गोल नहीं तगेंगे तो यह आप्चन इनके वर्फर खिबिल नहीं करेंगे लिगाज अंडर प्रेशर हैं हो सकता है कि अंडर प्रेशर होके ब्लंडर कर गया है वरना अगर यह था प्राइम मिनिस्टर तो भी प्यामिलन का ही कोई लॉयलिस्ट होगा तो फिर खाह साब या कादी साब कैसे क्रॉस्ट कर सकते हैं कि प्यामिलन का ही लॉयलिस्ट थर्डी डेस के लिए प्याम बन जाए और वजीर आदम नवाज शरीफ जो फॉर थाइम बिंग जो है रिजिगनेशन दे दे इससे हासल क्या होगा उन दोनों को कि कुछ भी रापन नहीं होगा यह प्लिटिकली खतन हो जाएंगे यह रुस्ट होंगे इस देज़त होंगे इंका वर्टर इंके खिलाफ पड़ा हो जाएगा अगोमत वाका में जो आगा तो वह पीछे एक के रीजुट ड़न दो रियेख हुआजाए खिले इस वक अंडर प्रेशर है वह प्रेशर फटर ने जाएगा और यह तो बिरकुल बात है कि रिजगासम उटके ताइस से तलजा इसकी पार्टी सा पर पार्टी नामिस को जो बात अब कादरी साब भी कह रहे हैं कि पी-एम और सी-एम दोनों जो है तीस दिन के लिए यहुदे किसी और को दे दे तो अब यह जो कादरी साब और खांसाब की मीटिंग हुई थी उसके बाद कादरी साब की जानेब से भी यह फ्लیکसिबिलिटी दिखाई जा रही है इसके नतीजे में शाइब यह जो बात कही है तो इसके नतीजे में शाइब यह जाएंगे यह फुद भी और इम्राम भी फुद इसके वरकर पर इंगो कभी ट्रॉक्त महीं करेंगे इसके नतीजे में शाइब यह जाएंगे लेकिन इम्राम की तो प्ले कितल वरकर हैं भी तो नहीं है वो इसके लिखाएंगे और इम्राम के लिए भी बहुत बड़ा प्राक्स करा हो जाएगा जैदामित सब्हामें खासाब अपने खिताब में काफी एलिगेशन भी लगाते में नज़र आए जिसमें से एक बात जो सामने आई है आज सुबह ही आई बी के जो डी जी है आफ्ताब सुल्तान साहब उन्होंने अन इलिगेशिंज को मस्तर्थ किया है जो राट साब ने इतने परसो राट के खिताब में कहई थे इसे हकोमत इसम forbidden की घूतुं की हकोमत है इसको कोई अ बिनाऊ मों करसकता कि पूरी अपकाम की SPR को नहीं जहाता और पुर देना परा कि हमने जो किया है अपकाम के से फहिमें पर किया है यह चाज दीस वागयी कि बकाइदा ISPR के एक बयान को रोकने के लिए तरह उडाला गया अकुमत की तरफ से कि आपको इस बयान जारी ना करें और जो हमने कह दिया इस पर खामाश हो जा तो जब हकुमत वक्त इतने लेकल जूट बोल रही हो पाक साथ को दोपक कर रही हो इतना बड़े बड़े आर्मी चीप को बेज़त किया इतना रुस्वा किया जिया कि आर्मी चीप मामले में बखन देने से इंकार कर दिया तो पिर आप बीजी आईडी के उतबार करी नहीं सकते है और इस खिसम की अचामत है जो इसका बागी है जो ग्राग्डाउंड है इसमें के अंड़ दी बात तना है ये तो बिल्बी तरीवा कहात है कि युनों ने अरज़र क्रोनर पर तक्सीम की होंगे लोगों को अपने हक में लाने के लिए वीडियो जो जो अरवाई की उपर लुपर में चलाएं वीडियो बेखने लोगों में के उनके वुजीरे पानून जो है बुटिस परीकर से निवेशियेट कर रहा है तरहसे के इमामियों पर दोलाई में किया जा सकता है जायदाविच सब हमें याँ पर एक ब्रेक लेनी होगी कि अब ब्रेक से वापस आके अपनी डिसकुशन को कंटिन्यू करें कर मालूम करना चाहेंगे जो यह मौझूदा डेड्लॉक नजर आ रहा है इसमें रिजलूशन क्या होगा स्टे विद इस विट बेख एक शॉट ब्रेक विल्कम बाइक नाजरीन इस वक्त पी टी आई की डेलिगेशन और हकूमती डेलिगेशन के दर्मियां सात्वाँ दौर भी मुझाकरात का खतम हो चुका है और पी टी आई की जानिब से 11 पॉइंटर एजिंडा हकूमत को दे दिया गया है और हकूमत ने कल तक की मौहलत मांगी है जैदाविट सब अब ये जो एक फाइनल राउंड हो रहा है मुझाकरात का जिसे पी टी आई की जानिब से 11 पॉइंटर दे दिया गया है हकूमत को कल तक की मौहलत मांगी गयी है आपको क्या लगता है क्या पॉसिबल डिमांड होंगी इस 11 नकाटी एजिंडे में पी टी आई की जानिब से नेखे पी टी आई की एजिंडे का तक आपको मालूम है उसे की एक्सेंछन-टो है उसे की तफिरी होगी पहला अए यंडे लिएमिड से की ती प्राम्मिनिस्ट के लिजानु करें कि पर कमिशन बनेगा उससे इन्रेट करेंगे इस महिने में क्या होगा लेकिन बात यह नहीं है बात यह है कि जैसे हमने आप से कहा है कि यह से निगोशियेट आप सिर्माने को वक्त नहीं रहे जाएगा कि यह से निगोशन बात में कि जाएगा लिए अब यह से उसके इसके इसलमबाद के अधार बाकी राक्रादे इन्होंने शीर कर दीए है कि अधिन बस-पंद्राह थार पोलिस नहीं बिलाकर कैपने डिविजन के वाएगा जाएगा आर्मी इसको घ्येच्व रिड अइलेड ह अब ये कहते में नजर आए है कि चंद हजार लोग करों के मैंडेट को नुकसान नहीं पहुंचा सकते इंतिखाबी इसलाहाद से मतालिक मतालबे मान लिये गए हैं उन्हों ने ये भी काए कि धर्णे से पाकिस्तान की तरक्षी को नुकसान पहुंच रहा है ड़नों ने काँम की खुशाली के सफर में खलल डाला है मगर अब ये हेजानी कैश्यथ चंद रोज में खटम हो जाएगी इसमें तो कोई शुबह नहीं है कि हजानी कैसे चंद रोज में खत्म हो जाएगी आर या पार लेकिन अवर्चिता कि इस बयान के तो जहरे कोई बित तफाक नहीं करेगा कि चंद हजाद लोग इनकी अपूमत को जिमुरियत के लिए खत्रा रही है खत्रा को बन चुक है इस वक्त सो बड़ा क्राइसिस इस वक्त अपूमत है वक्त अपना हुआ और यह जो ओवर्चिता को आज़ो आए जूस के यह पहनाग दिया कोदे तो नरहां अज़िता कर दें उसने चान सामसरा से घ्यान देरे से वह कंद रहे हैं कि तारुकादरी इलबार खाली ठ्रैस लेगा है इंसी घिगर रखिया करेंगे कुछ भी नहीं और आपसे पिसकत ख्राइच एक अगिंदा उन्दा वहाए झाने के लिए और आपर ये प्राइचिस की फुए है अगर ये इस फुर्ए ने तो एट आपने इसके विए प्राइच प्राइच कर सिर्डुनी करते हैं कि अगर इसके खुरब में तो अग भेष पर नावासरी की जब उनकी पहली डिमांड ही PTI की नॉन स्टार है, PN के रिजिगनेशन का मुतालबा है और दूसरी जानिब से कहा जा रहा है, सान अकबाल साब भी कहते हुए नजर आए कि ये गहर आईनी मुतालबा है तो फिर इन मुजाकरात में कल तक की मौनत किस बात की मांगी गई होगी और यह कि अजर गाल करता है, और इसलिए जैसे आपने आपने आप लागे पर रह रहा है और काधिर जाब में प्रेशर बिल्ड किया गया है, यह भी पार्केलाजिकल गेंग हो अगर जायदामित साब ये लोग आगे बढ़ना शुरू हो जाते हैं तो क्या आर्मी किसी किसम का एरियल फायर करेगी किसी किसम की कैयास को रोकने के लिए किस हद तक कि लिमिट्स दी गई है आर्मी को क्या ARIEL FIRE जो है वो देखा जाएगा अगर ये लोग बढ़ना शुरू हो जाते हैं पार्लिमेंट की जाने पर जिसी ये सेट्मन पकूर आर्मी की दरफ पर आज़ता है कि आर्मी किसी सूर्थ में अपने लोगों पर फायर नहीं करेगी आर्मी इस वको स binge के दर्मियां में भी फायर मौझود नहीं क् Always मौझब नहीं है नतर सरकारी नारतो के अंदर तो अगर ये दर्नेवाले वाले ये करते ही कि से लगों आगे बरकर भइुब हाय। वायर पर शॉब्सन के सामने से साथ ना प्रीच में आएगी, ना आपको नज़र आएगा, ना तो पाय करेगी, अगर पुलिस इन लोगा को लेकर एक इतनी बड़ी लाई शुरू हो जाए, आग लगना शुरू हो जाए, उस शुरू अपने साज पर आकर कर्प्नी लगा सकती है ठीक हमें शेख रशीद साब कहते में नज़र आए हैं, उनका जो भी बयान आया है, कि एक दो घंटों के अंदर अंदर वो अपने हिकमते अमली बताएंगे, लाया अमल बताएंगे पीटियाए का, तो इसमें हमें पिर कल तक की महलत हकोमत में मांगी है, शेख रशीद साब एक दो घंटे के बाद अपने लाया अमल का बारे में बताते हुए कह रहे हैं, तो आज रात किसी किसन की प्रोग्रस होगी, कादरी साब भी तयार नज़र आ रहे हैं, या ये फिर एंड टाइम पर एक और डेडलाइन दे दी जाएगी? आज रहे हैं, एक लुद करें परोग्रस का बारा आज अपने वर्टण के प्रेशर नज़र नज़र करेंगे, वह हम करेंगे, तो आज प्रेसर इतना है कि कंट्रोल अभीजर के हान नहें, अभी तो थे जाब गशने की प्रोग्रस का बिलागा है, तो आज मीचे से तो बिल्ट करें कि एक लाख आद्ली कुले आस्मान से निचे लेगा हुआ। वो इस वक्त रिजर्ट से लेक्षिटें। और भूए मुसर्ट निगोशियेसं पर रद कीट और डेलिगेक एक डिन 24-24 गंते और कारेज़ने की डेड़्गाइड आप लीचे लोगा है। अगर जो बाकी पॉलिटिकल पार्टीज है उसमें MQM के रोल को देखा जाए तो हमें इंताफ हुसेन साहब जहें वो कल भी कहते में नजर आए उससे पहले भी कि मैंने कहा था कि फाज आएगी तो इंताफ हुसेन साहब क्यों इतने पॉजिटिव नजर आ रहे हैं कि फाज आएगी फाज को आ जाना चाहिए और MQM के इंक्लिनेशन भी इन धर्णों के सिंप लग रही है क्या ये रहुक्ति ये एक वार्णिंग सिग्नल नहीं होना चाहिए अगर ये बाद के साहज आए और आखे टेकर जावनेट बना इस हकूमत को ख़तम कर दे और मैं जबस्ते कहरा हो कि ये करे आएग तो उसक इसी में एक राज क्यों नहीं किया बात यही है कि ये सकते मालूम है कि ये होने जा रहा है आज नहीं तो कम नहीं तो फॉस हो इस डेटलाग को हकम करने के लिए फौज ए डिसाइसिज इंट्रिवेंशन करेगी खाब को तो तो उस वा कि जब हकूमत और हमें जमर्राहिल को लेकर पूरी फौज के जारे सकी इसकी परी तोहीं किये कि फौज अब इसको बरगार नहीं करेगी कार्लेमेंट में आप उतना ही बोल सकते फौज को एक राज पहले बाल्ट पर के सुबाद यह नहीं कह सकते इसको पाज और पाज नहीं करेगी अगर पीपल्स पार्टी की रोल को देखा जाए इजाद हमेड साब तो में पीपल्स पार्टी की जानब से भी यह सजेशन सामने आई है डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर की ओफर जो इमरान खान साब को दी गई है इसको प्राइब इसको प्राइब लाग फाल फर इस वाली पाज़ा नहीं होता इमरान अल्रडी इसको दिनाय भी कर चुका है यह बगर क्लीर बात है इसको पार्टी किसी आफर को खुबूल करने का मतलब कम्प्लीट लिए आपको स्यासी तोर पर पदा करना यह बात मेडिया मेडिया में पहले है थी उन्होंने इसको पैसे लगाने की को भी टेथी अजल खत्रा उनको इमरान से है बिकॉज वे एक प्रविशल गवर्मेंट का है पुरी इनके पास पार्टी है एक पूरे सूबे को यह चलाते है जो इनके बिर्मेंट चोटे सिस्टम यह सिस्टम के अंदर का अगनी है पायुखावी बाद को भी यह कहते हैं कि को एक ऐसी एक नॉन सेख होल्डर को जमात है पीर साथ की और उनके मुरीदों की उनको और पास आडल किये जागता है लेकिन प्रब्लम अब यह है कि इस वाक्त सब्सक्र यही नजर आ रहा है इनके तमाम हली पर इत्तहादी बिगाती तो साथी वाले ही सही वो सब्सक्री यह बाद जान रहा है इसको रिकवर करने की कोई सुरुपाल इनको नजर नहीं आ रही हकूमर ने रहुद ब्लंडर कर दिया है कि इनुने साथ को बुनाया दूसरा ब्लंडर यह किया इंकार किया तेसरा ब्लंडर यह किया पर बेज़द भी किया तो यह तो यह को मुसल्किल ब्लंडर की चला जा रहा है और अगम जो लगता यह है कि निगोस्टेशंड में आला से एक महीने की अगर माम लेता है तो यह तो यह तो यह को महीने के लिए लेकिंट इसको नाम के यह बहुत ब्लंडर कर रहा है इसके नतीजे में कि प्र जो प्र गईशर बिल्ड होगा तारु पादरी और इम्राहं के यादे करेंगे तर क्मादम के नतीजे में जाएगी तर वह होगा जो अलता को काइन कहरा है जरते में अप्रियाद्ट के बिखनें करके इस्क्तुरीय के टेकर गर्वेंट बना जाएगी ये सबक्किशंद अब पीन-चार दिन में खाता जो के नजरा रहा हूँ आप नौसरी की ठीक है कि तन जादा दिन ये ब्रामा नहीं चलेगा लेकिन किसके हक में अकम होगा इसका भी उसको अंधादा नहीं है जी हम जो है एक और एस्पर्ट में भी बात करना चाहेंगे जादा हमें साथ जो मीडिया के हमाले से पिछले दुरे डिसकेशन हुई है आपने भी सुना होगा खांसाथ भी इंजाम लगाते में नजर आए मीडिया पर और पर चौदी निसान ने भी अपनी प्रेस कॉंसरेंस में कलका कमाम बोज़ जब उनने मीडिया के उपर डाला कि मीडिया भी हर वक्त खबरे देता रहता है और जिसकी वज़े से पूरी कौव एक हैजानी कैसित का शिकार हो रही है तो मीडिया की रोल को आप कैसे देख रहे हैं मीडिया की रोल को तो बहुत सख तनकीब का निशाना कहीं साल से बनाया जा रहा है सुपें कोर्ट में पिटिशर्व भी पुरी हुई है पाकितान आर्मी की अपनी एक मिनिस्ट्री अफ डिफेंस के जरीए एक रेफिल्स भी है पूरे एक मीडिया गुर्प के खिलाफ बागाईदा जिसमें कहा गया है अपने परसौरात के खिताब में आईबी को भी नो ने इन्वाल्फ कर लिया और पिर आज ही हमें आईबी के डीजी की स्टेट्मेंट सामने आती है कि ऐसा कुछ नहीं किया गया जबके सोचल मीडिया पर पूरी लिस्ट जो है वो रिवाल्फ कर रही है उन एंकर्स की जिनको पैसे दिये गए तो यह टाक्टेक्स जो है किया यह सही सियासत की टाक्टेक्स हैं यह के स्टेंडर्स सियासत होती भी नजर आरही है पाकिस्तान में अन्यर्टेय में आते हुग ये जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है ना तो इसका पालुख शेयर एंट फरी जिर्लिज्म से हैं ना उसका पालुख दमाक्राटिक्स के साथ है ना इसका तालुक दुनिया के स्टेबलिश्ट जुडिशिन की वदान्मे के तालोंगे साथ है एक मज़ाः को उसके पाकिस्तान कषजका बनाना रे पुपनिक बना गीा है आप दुनिया की बेचैप दुनिया सारा लेगा आप देग सकते हैं दुनिया की किसी मुल्क में देख लेए इसके सुनका सरके कहीं होते हैं आपको नजर आ रहा है जो पाकिस्तान में हो रहा है जो आप रियासती अदारे एक दूसरे को पक्रा रहे हैं जो आप इसनी तरफ हुकूमत इसमें शदीद अलजमात के पार इतने लोगन को कतल करने के इसको जमाना का थे मिडिलिज में, मियर्यूम HISाम में बीज झारे की पाकिस्तान में गोडि़ने की चिछे का तो इसको फिशती कोश थाया ग्रशती करते इसके अपस्त। तो क्यों हो डीरे बाथ है। भी रियासित एबारे आकर बुर्प ऊंक्राइए है। पुपी घाप्ल में करता already सटर्वियस्थ वहुते हैं, अब आप Tou background ऑप me ऐसकी पॏ रिक्षिए आराओ है। वागगा इसलिए प्राइमिस्टर में भी फौर्ज में का चाहिए और आप लिए इसको बाफिष लाना करेगा इस सारे प्रौसेस के दरमा इसके लादा कुल है वरना सड़क के आप मेरेंगे एक दूसरे के गले और फर्दिनों में नज़ा जाएगा लेकिन जब फॉच के पास गई भी इमरान खान सब आपने कoffs बें खाए कि चाहए कि और इमरान खान मात गाय। चा कोई رेसिलूशन लेना वो भी एक्स्पेडाइट क्या नहीं कर लिया गया वो भी का एग्साइस नहीं कर लिया गया नहीं जो बिल्कुम नहीं इस प्राइट किया है, जा देखे, फॉड ने जनल ज्यानी के दोर में इंटर्विन किया था, उस वक्ते पदर पर दबाव दाना था, तो आप इस जक्तिस को रिम्स्टेक करें, और उस वक्तारी ना उस्टामे के बावजूद उसका दिल नहीं चा और गुला मिसाख खान और पाकर में इनको रिजाइन करवाया, तो इसी तरह अब मांगो तो हल इस तरह करना यह सौज़ की पर छोड़ता पड़ेगा, वह इम्रान अतार्वकादी से कह सकते हैं कि आप पीछे हज़गा हम जमानत लेते हैं कि इन्वस्टेशन प्राइंगे इनकोाईरी करवाएंगे और जोस्ट होगा सामने लाएंगे हमारी गुमानत पर और पीछे होगता है, एक यह भी तरीका होगता है, एक तरीका यह हो सकता है कि आर्मी की फास्ना करें कि यह रखुबत बहुत अंतों से लोगी है, आप यहादा प्राइब में स्कूट बोलत जेनरल राहील शरीफ का टेंपो नज़र आता है, क्या आपको लगता है कि वो ऐसे आर्मी चीफ है जो के प्राइम मिनिस्टर से रेजिगनेशन का मतालबा करेंगे, या इम्रार खास साब जो है, उनसे कहेंगे कि वो अपना मतालबा छोड़ दे, अगर आर्मी की इंगॉर को भलत ना तमझेगा, उनके बारे में किसी खलत वाइमी का शिकार न रही होगा, वो सफ ठाख प्लार जेखें उनके वो सफ्फ ठाख जलाल है, इसको पहते हैं किसी किसम का हमें कोई शक्त नहीं है, बट वीर ठाप अबादर नहीं है, तो यह जो आप उनकी भादरी और व जेनरल राहिल शरीफ साहब किस हद तक जा पाएंगे? किस हमें पाएंगे पाएंगे तक जोट बोला पार्लिमेंट तक तका फिलाप होगे हैं जो अब तक की रीसेंट अपडेट रिसीव हो रही है उसके मताविक तहरी के इंसाफ ने जुडिशल कमिशन कबूल करने के लिए अपने अमादगी का इजार कर दिया है अब आने वाला वक्त ही बताएगा के अगले चंद घंटों में या अगले 24 घंटों में क्या होने जा रहा है आज के लिए इतना ही सी ओल टमार नाइट अंटिल देन अपना और अपने पाकिस्तान का बहुत ख्याल रखिएगा अलाहाफिस एन गुड नाइग